Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम जानेंगे एक स्वस्थ और सुंदर नोज हम कैसे हमारा रख सकते हैं। दोस्तों, हर आदमी की ख्वाहिश होती है उसका नोज हेल्दी एंड ब्यूटीफुल हो। सो, आज मैं आपको बताऊंगा वो 5 टिप्स जिससे हम हमारे नोज़ को हेल्दी एंड ब्यूटीफुल रख सकते हैं। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए bell icon and YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे समय-समय पे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो, दोस्तों, चलो बात करते हैं क्या वो टिप्स हैं। नंबर 1, अवॉइड नोज पिकिंग। दोस्तों, बार-बार जो नोज़ में फिंगर डालने की जो हैबिट है, बार-बार जो नोज़ को जो हम क्लीन करते हैं, ये अवॉइड हैबिट हमें अवॉइड करनी होगी। बिकॉज दोस्तों, जब बार-बार नोज़ में हम फिंगर डालते हैं, उसके अंदर नोज़ पिकिंग करते हैं, बहुत बार नोज़ के अंदर जो है, वहाँ पे जो क्रस्टिंग होती है, इन्फेक्शन हो जाता है। नोज़ में जो हेयर्स होती हैं उनमें क्या है, इन्फेक्शन हो जाता है। एंड बहुत बार क्या है, बार बार नोज़ पिकिंग करने से जो है अंदर इन्फेक्शन होके वेस्टिबुलाइटिस होके वो भी प्रॉब्लम करता है। So number 1, avoid nose picking habits. दोस्तों, नंबर 2, अवॉइड रनी नोज। दोस्तों, अगर आपका नोज़ कंटिन्यू रनी नोज है, उसमें बार-बार जो है वो एलर्जी के कारण जो है बार-बार उसमें नेजल डिस्चार्ज है, सो दोस्तों उसका उपयुक्त बेसिकली उसका ट्रीटमेंट कराना चाहिए। दूसरा इम्पोर्टेंट चीज़ दोस्तों, अगर आप स्मोकिंग करते हैं, ये डेडली जो हैबिट है वो आपको अवॉइड करनी चाहिए, पॉल्यूशन से अवॉइड करना चाहिए। दोस्तों, स्मोकिंग और पॉल्यूशन से जो हमारे नोज़ की जो प्रोटेक्टिव जो सिस्टम है, जो हमारी अंदर जो हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन है वो इडेमेटस होती है, उसके अंदर जो है वो डैमेज होता है और हमारे को जो है आगे प्रॉब्लम होती है। सो दोस्तों, second tip, avoid running nose, आप उसको प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना चाहिए। दोस्तों, number 3, गेट treatment of nasal blockage. दोस्तों, अगर आपको नेज़ल ब्लॉकेज है तो उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना चाहिए, डॉक्टर को दिखाना चाहिए नेज़ल ब्लॉकेज का क्या रीज़न है। सपोज आपके नोज़ के अंदर डी एन एस है, नोज़ का जो है डेविएटेड नेज़ल सेप्टम है, अगर आपके नोज़ के अंदर जो है वो साइनस की प्रॉब्लम है, कोई मांस बना हुआ है, सो उसको जो है उपयुक्त उसका ट्रीटमेंट करा के हमें दोनों तरफ से बायलैटरली इक्वल नोज से ब्रीदिंग आनी चाहिए। सो अवॉइड नोज ब्लॉकेज। दोस्तों, फोर्थ जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो गेट ट्रीटमेंट ऑफ नेजल डिफॉर्मिटी, यानी अगर आपके नोज में दोस्तों कोई विकृति है, क्या-क्या विकृति हो सकती है, हो सकता है आपका नोज डेविएटेड है यानी टेढ़ा है, या क्रुकड नोज है, या जो है आगे से जो है वो टिप जो है उसका बैठा हुआ है, जो वो जो नोज की जो विकृति है उस विकृति के कारण अगर आपको जो है फंक्शनली नेजल ब्लॉकेज हो रहा है और उस विकृति के कारण हमारा जो रेस्पिरेटरी, हमारा जो ब्रीदिंग का सिस्टम सफ़र हो रहा है, सो दोस्तों उसका भी प्रॉपर जो है वो राइनोप्लास्टी सर्जरी के माध्यम से उसका ट्रीटमेंट कराना चाहिए, जिसमें दोनों चीज़ें पॉसिबल हैं कि हमारा जो कॉस्मेटिकली जो नोज़ का पार्ट में जो प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाता है और जो फंक्शनली हमारा नेजल ब्लॉकेज है दोस्तों वो भी ठीक हो जाता है। एंड फिफ्थ इम्पोर्टेंट थिंग दोस्तों, avoid your habits, deadly habits like the smoking, that is the most important जो हम पहले डिस्कस कर चुके। सो दोस्तों ये पांच जो है वो टिप्स हैं जिससे हम हमारे नोज़ को हेल्थी रख सकते हैं। सो, दोस्तों I think this information is useful for you and if you have any questions regarding health, good nasal health care tips, you can ask me and thank you for watching.